नमस्कार भाईयों भेनों मैं सुमित अगरवाल आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने इस YouTube चैनल में जिसका नाम है Art of Healing आज हम बात करेंगे औरा Healing की एक टेक्नीक के बारे में जिस टेक्नीक का इस्तमाल करके प्रियोक करके हम अपने घर की अपने आफिस की औरा को हील कर सकते हैं और आपको पॉजिटिव कर सकते हैं और पॉजिटिव सिच्चुएशन को अपने लाइफ में अट्राइक कर सकते है करना क्या है आपको आपको थोड़ी सी सरसों लेनी है पीली सरसों हो या काली सरसो और यह लेना है आपने जो यह उपाय करना है अमावस्या के दिन जी हाँ अमावस्या की रात को ये आपको उपाय करना है पीली सरसो लेनी है अपने और उसको अपने लेफ्ट हैंड पे पीली सरसो को रखनी है थोड़ी से मुठ्थी बड़ाब ले सकते हैं या थोड़ी से कम आपने अपने लेफ्ट हैंड में रख ली और अमावस की रात को आपने क्या करना है उस पीली सडसों को अपने घर के सभी कॉर्नर्स में फैकना है ऐसे फैकना है लिटरली इस तरह से ऐसे कॉर्नर्स में फैकना है घर के जितने भी ही कॉर्नर्स हैं हर कमरे के कॉर्नर्स में आ आपको उसको फैकना है अगले दिन अमावस के अगले दिन रात को अपने फैकनी बाद अपना अपने हाथ भात धोली अपना उसके बाद आपको सोना है या टीवी देखना है वाटरवर जो भी आपको काम करना है वापना कर सकती है ये अप उपाय जो है खाना खाने के बात कर पर रूम में living room है आपका dining room है बच्चों का study room है kitchen है ठीक है आपने bathroom को भी दालना है च्छत है पर बिटालना है डालते हैं अगली सुभा आपको ज्ञाडू लगानी है और जाडू इस तरह से लगानी है कि एक भी सरसो घर में या छत पे कोई भी रहनी नहीं चाहिए बहुत जो है बारीक जाडू लगानी आपने अच्छे से जाडू लगाने कि एक भी सरसो रहनी नहीं चाहिए जाडू लगानते वक्त आ करना है आपने उस सारी सरसो को अब उस सडसो होता है जय से हम सकोरा कहते हैं जो दिये जया? उसके क्या करना है? Uh को टुकडे करके कमसे को सकोरे में डालने हैं और सुभा जयाडू लगाने के बाद वो पीली सरसो आपने घट्टे करी है. यह सकोरा और गाय के कंडे और थोड़ा सा कपूर और एक माचिस लेके पीपल के पेड़ के पास जाना है. पीपल के पेड़ के पास सकोरा रखना है जिसमें गौकंडे रखे वे हैं ये पीली सरसो लेनी है उस सकोरे के अंदर डालनी है और कपूर लेके आपने उसको जला देना है थोड़ा सा आपको तेल लेना है सरसो का तेल या आप घी भी ले सकते है उसमें थोड़ा सा डाल देन आपने जो आपने उपला रखा है उपले वैसे चुपड देना या उपड़ा देना जैसे ये सरसो जलेगी ये सरसो सारी negative energies को burn कर देगी वो negative energies जो आपके घर के अंदर थी वो negative energies जो आपकी life में negative situations को attract कर रही थी वो सारी negative energies आपकी burn out हो जोगी जैसे ही आप people के पेड़ के नीचे इसको burn करेंगी अब why people का पेड़ ही क्यों किसी और पेड़ के बारे में मैंने क्यों नहीं वोला क्योंकि people का पेड़ एक ऐसा पेड़ है जो सबसे जल्दी सबसे तेज negative energies को अपने पास absorb कर लेता है ये people के प रखना है हम आवस की ठीक अगले दिन और इसको जला देना है जैसी इसका धुआ निकलेगा क्योंकि जैसी सरसो जलेगी कंडों के साथ तो इसमें से धुआ निकलेगा और धुए को जैसे ही people के पर absorb करेगा और सारी negative energies को absorb कर लेगा और आपका घर जो है positive energy से positive vibration से जो है vibrate करेगा और आप अपनी लाइफ में positive situations को ही attract करेगे मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और अगर आप चाहते हैं कि भविश्य में आपको ऐसी जानकार्या मिलती रहें तो प्लीज मेरे चैनल सब्स्राइब करें लाइक करें कमेंट्स क शेयर करें और बेल आइकट का बटन्स जरूर दबाएं मैं सुमेत अगरवाल अपनी वारी को यहीं विराम देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की जय जय हिन वंदे मात्रा